पाकिस्तान। ये तुम्हारे अंदर जो कश्मीर है ना, इसने तुम्हें ले डूबा है। इमरान खान ने तो बाद में ले डूबा या नवाज शरीफ बाद में ले डूबा, सबसे पहले कश्मीर।
हाँ।
तुम सिख नहीं हो, तुम इंसानियत पे एक बदनुमा दाग हो, तुम्हारी जगह खालिस्तानियों है मेजर की जुत्ती के नीचे। कभी इस बिल के अंदर छुप रहे हैं, कभी उस बिल के अंदर छुप रहे हैं।
ओ
ये तुम्हारी औकात है। अमृतपाल सिंह बाप है तुम्हारा, Amritpal Singh is done taking dictation from the rest of the world. और किसी को ना पसंद आए ना पसंद आए, हमसे डील नहीं करना मत करो।
सही बात है। स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज एक बार फिर मेजर साहब का वीडियो देखने जा रहे हैं और जो वर्ल्ड लीडर्स की रैंकिंग अप्रूवल रेटिंग्स आई है उस पर आज मेजर साहब बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का mix reaction.
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।
बेल आइकन दबाना बिल्कुल।
दोस्तों, पाकिस्तान से प्यार की ठंडी ठंडी हवाएं आ रही हैं।
ओहो
अब क्यों आ रही हैं यह भी मैं आपको बता दूं। और ये हवाएं कैसे आ रही हैं?
बताइए।
पाकिस्तान के social media से आ रही हैं, पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया से आ रही हैं, पाकिस्तान के कुछ खास यूट्यूबर्स हैं उनसे आ रही है, पाकिस्तान में कुछ ओपिनियन मेकर्स हैं, कुछ इन्फ्लुएंसर्स हैं, वहां से आ रही है।
हम्म ओ हम्म
कुछ लोग तो डायरेक्टली अमन और शांति की बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग इनडायरेक्टली यानी कि नाक ऐसे पकड़ रहे हैं, कुछ नाक ऐसे पकड़ रहे हैं, कुछ नाक ऐसे पकड़ रहे हैं।
टेढ़ी
और वो लोग जो नाक टेढ़ी पकड़ रहे हो क्या कर, यार भारत से ट्रेड हो जाती तो ठीक रहता, आखिर हम नेबर हैं, आखिर हम पड़ोसी हैं, अपने पड़ोसियों को तो हम बदल नहीं सकते।
आज याद आया
पाकिस्तानियों का बहुत पुराना डायलॉग है, ठीक है। गजवा हिंद के बाद नंबर वन पे गजवा हिंद है, नंबर टू हम अपने पड़ोसी नहीं बदल सकते, ठीक है।
बदल सकते।
ये जो दोगलापन हो रहा है, अच्छा जो कुछ यूट्यूबर्स हैं जो जाते हैं वो सच्चे मन से, उनके मन में मैल नहीं है, वो सचमुच चाहते हैं कि भारत और पाकिस्तान का कुछ अच्छा हो जाए, ठीक है। तो उनको मैं ये बात नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं उन लोगों से, उन खास लोगों से जो कि बहुत खतरनाक हैं। क्यों खतरनाक है? क्योंकि ये दोगले हैं। अब मैं आपको बताता हूं, मैं इनको एक्सपोज करता हूं। दोस्तों हुआ यह है कि ये लोग मेन स्ट्रीम मीडिया पे जाके कहते हैं यार देखो अगर भारत से ट्रेड होती, भारत से ट्रेड अगर होती तो प्याज आलू सस्ते हो जाते, ठीक है। तो मैं उनसे पूछता हूं कि ट्रेड बंद किसने करी? ट्रेड तो इमरान खान ने बंद करी।
इमरान खान
तो आप लोगों में इतनी हिम्मत क्यों नहीं है कि अपने मीडिया में जाके बोलो कि ये इमरान खान की गलती है जिसकी वजह से पाकिस्तान में भुखमरी हो रही है, ये इमरान खान की गलती है?
सही बात है,
क्यों नहीं बोलते? क्यों नहीं बोलते जाके ये बताओ मुझे, समझाओ ना ये बात, अपने पाकिस्तानी आवाम को समझाओ।
नहीं बोलेंगे।
भारत के साथ ट्रेड होगी, आलू प्याज सस्ता होगा, बाद की बात है, पहले समझाओ तो कि रोका किसने, ये किसने रोका? कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। ये तुम्हारे अंदर जो कश्मीर है ना, इसने तुम्हें ले डूबा है। इमरान खान ने तो बाद में ले डूबा या नवाज शरीफ बाद में ले डूबा, सबसे पहले कश्मीर तुम्हें ले डूबा। अब मैं और बातें बताता हूं। भारत हमारे साथ क्रिकेट नहीं खेलना चाहता। ओ भाई एक बात बताओ, भारत तुम्हारे साथ क्रिकेट नहीं खेलना चाहता, लेकिन तुम भारत के साथ ट्रेड तुमने ब्लॉक कर रखी है।
डरते हैं।
मैं तुम्हें बताता हूं इसके पीछे कारण क्या है।
हम्म।
पाकिस्तानियों और हिंदुस्तानी भाइयों बहन, आप भी सुनिए इसके पीछे कारण क्या है। मैं आपको आसान शब्दों में समझा देता हूं। देखिए, पाकिस्तान में सुई भी नहीं बनती है, आपको पता है, ठीक है।
समझ लो आज। हाँ।
और पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां पे 70% लोग किसानी करते हैं, काश्तकारी करते हैं, लेकिन फिर भी अपना खाना इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि पता नहीं इनके किसान नालायक हैं या उनको आता नहीं है या सरकार नालायक है, मुझे नहीं पता।
इम्पोर्ट करते हैं।
लेकिन पाकिस्तान जिसमें 70% लोग एग्रीकल्चर करते हैं, वो खुद के लोगों को खिलाने के लिए उतना अनाज पैदा नहीं कर पाते।
नहीं करता।
यह पाकिस्तान की सच्चाई है। अब अगर पाकिस्तान इंपोर्ट करेगा भारत से, ये तो अच्छी अच्छी बातें हैं कि सस्ता हो जाएगा अगर भारत से आएगा, लेकिन असली बात यह है कि पाकिस्तान को भारत को पैसा देने पड़ेंगे, देने पड़ेंगे ना पैसे भारत को, अगर आप भारत से कुछ इंपोर्ट करोगे, और भारत डॉलर लेगा।
वो तो है नहीं।
अगर भारत ट्रेड के लिए मान जाता है तो वो मानेगा नहीं, वो अलग बात है, लेकिन अगर भारत मान जाता है तो भारत बोलेगा भाई साहब डॉलर लाओ पहले, तब ट्रेड करेंगे तुम्हारे साथ।
डॉलर के तो अभी नहीं दिए।
डॉलर इनके पास है नहीं, राइट।
हम्म।
अच्छा, दूसरी चीजें इन्होंने पूरी भारत के साथ, भारत के साथ कोई दोस्ती नहीं, कोई नहीं, लेकिन सारे के सारे पाकिस्तानी चाहते हैं कि भारत वहां पे आए और एशिया कप खेले। क्यों? क्योंकि उससे इनको पैसे मिलेंगे।
पैसे।
सारा खेल पैसों का है, सारा खेल लालच का है दोस्तों, सारा खेल पैसों का है।
हाँ।
यानी कि जिसमें पैसे खर्च करने पड़े वो काम नहीं करना चाहते, जिनसे पैसे मिले वो काम करना चाहते हैं।
अपना फायदा होना चाहिए।
क्रिकेट खेलना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तानी गवर्नमेंट ट्रेड नहीं करना चाहती। इमरान खान की तो गलती थी, इमरान खान की गलती थी कि इमरान खान ने बंद कर दिया, लेकिन शहबाज शरीफ ने कौन सा तीर मार लिया दस महीने में?
हम्म।
शहबाज शरीफ ने कौन सा तीर मार लिया दस महीने नहीं, अब तो ऑलमोस्ट साल हो गया उसको, इसने कौन सा तीर मार लिया ये तो कोई समझाए मुझे।
साल हो गया। कुछ भी नहीं।
शहबाज शरीफ ने भी कोई कदम नहीं उठाया, क्योंकि शहबाज शरीफ भी इसी जहर का एक ये उत्पादन है।
हम्म।
शहबाज शरीफ ये anti Hindu hatred, anti India hatred. तो जब मजबूरी में है तो कहते हैं यार आलू आ जाए वाघा बॉर्डर से, ये आ जाए वाघा बॉर्डर से, ये आ जाए वाघा बॉर्डर से, और हमें पैसे ना देने पड़े। क्यों कह रहा हूं पैसे ना देने पड़े? क्योंकि इन भाइयों ने दवाइयों के भी पैसे नहीं दिए जो इंडिया से लिए थे।
सही बात है।
अब आपको आई बात समझ में, ये क्यों क्रिकेट के पीछे इतना बवाल कर रहे हैं कि इंडिया नहीं आ रही तो हम भी नहीं जाएंगे, ये नखरे क्यों दिखा रहे हैं भाई? अगर आपको इंडिया से रिश्ते चाहिए तो फिर आप पूरे रिश्ते करिए ना।
हमें क्या फर्क पड़ता
वाई पिक एंड चूज भैया, वाई पिक एंड चूज?
वन साइडेड
आप क्यों पिक एंड चूज करते हैं? आप ये क्यों कहते हैं हम ये करेंगे लेकिन ये नहीं करेंगे, फिर ये करेंगे ये नहीं करेंगे? अब इंडिया कह रहा है हम कुछ नहीं करेंगे, तो ये छातियां पीट रहे हैं।
ये भी है।
अच्छा, दूसरी खबर यह कि साहब खालिस्तानियों ने फिर मुझे ट्रोल करना शुरू कर दिया। खालिस्तानी फिर क्या कह रहे हैं कि मेजर साहब तो सिखों के दुश्मन हैं और हम तुम्हें दिखा देंगे। सुनो खालिस्तानियों, मैं तुम्हारे सामने आज एक क्लियर कट बात करना चाहता हूं, और यह बात मैं क्लियर कट करता रहूंगा जब तक पूरी दुनिया में मेरी आवाज ना फैले।
ओके।
ध्यान से सुनना मेरी बात। सिख धर्म, सिखों के गुरु जो कि हमारे भी गुरु हैं, गुरु ग्रंथ साहिब, सारे गुरुद्वारा साहिब और जो भी सिखों के बड़े बड़े हिस्टोरिक लोग हुए हैं वो इधर हमारे सर पे, ठीक है, हम ये उनकी इज्जत देते हैं हमारे सर पे।
हम्म। रिस्पेक्ट है।
जैसे प्रभु श्री राम वैसी गुरु नानक देव जी, ठीक है, ये मैंने बात बता दी।
बिल्कुल सही कहा।
जैसे रामायण वैसे गुरु ग्रंथ साहिब, ठीक है। जो सिख हैं हमारे भाई और हमारे बहन, सिख भाई बहन, उनकी जगह यहां पे है, मेजर के दिल पे।
हम्म।
लेकिन खालिस्तानियों, तुम सिख नहीं हो, तुम इंसानियत पे एक बदनुमा दाग हो, तुम्हारी जगह खालिस्तानियों है मेजर की जुत्ती के नीचे।
सही बात।
ये तुम्हारी औकात है। अब क्लियर हो गया कि और भी प्रोपेगेंडा करना है।
हो गया।
खालिस्तानियों की औकात major gaurav arya की जुत्ती के नीचे है और वहीं पे तुम रहना, ठीक है। झूठ बोल के, अपने वतन के साथ गद्दारी करके, पॉलिटिशियन से झूठी चिट्ठी लिखवा के कि हमारे ऊपर बिल्कुल पॉलिटिकल तशद्दुद हो रही है, हमारे ऊपर जिसको कहते हैं हम पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं।
हम्म।
मैं चैलेंज करता हूं किसी खालिस्तानी को पॉलिटिकल एक्टिविज्म की स्पेलिंग आती हो, अंगूठा टेक हैं सब, पांचवी फेल, इनको कुछ नहीं आता, ये अनपढ़ थे, ठीक है, कनाडा का शौक था, वहां पे झूठ बोल के अपने देश के साथ गद्दारी करके ये खालिस्तानी चले गए, ठीक है।
अनपढ़ है सब।
ये खालिस्तानी अपने देश के साथ, वो आया नहीं था वीडियो सिमरनजीत सिंह मान जी का, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उन्होंने वीडियो में साफ बोला है कि मैंने पैंतीस पैंतीस हजार चालीस हजार रुपए लिए हैं और मैंने लिखा है कि जी इसके ऊपर you know central government जो थी इसके ऊपर अन्याय कर रही है, स्टेट गवर्नमेंट इसके ऊपर अन्याय कर रही है, ये पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है।
हम्म।
और वो खालिस्तानी ने पैंतीस हजार रुपए दिए, पॉलिटिकल एक्टिविज्म का वो पर्चा भी ले लिया और इसको स्पेलिंग नहीं आती पॉलिटिकल एक्टिविज्म की, अंगूठा टेक, पता ही नहीं क्या चल रहा है, पहुंच गए वहां पे।
कहीं के अनपढ़। हम्म।
खालिस्तानियों, तुम्हारा सिखी से, तुम्हारा सिख धर्म से, तुम्हारा गुरुओं से, तुम्हारा गुरु ग्रंथ साहब से और सिख भाई बहनों से कोई रिश्ता नहीं है। खालिस्तानियों, तुम्हारा कोई, तुम्हारा इंसानियत से कोई रिश्ता नहीं है।
बिल्कुल सही कहा।
तुम इतने बुरे लोग हो, ठीक है, जो अपने वतन को बेचकर, वतन का नाम खराब करके, झूठा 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 नाम खराब करके सिर्फ वहां पे के कनाडा में जाके मैं टैक्सी चला लूं, अगर ये तुम्हारी औकात है, मैं सारे टैक्सी वालों को नहीं बोल रहा, मैं आपके काम की इज्जत करता हूं, मैं खालिस्तानियों की बात कर रहा हूं, अगर ये तुम्हारी औकात है तो तुम्हें तुम्हारी औकात मुबारक।
प्रोपागेंडा।
एक और चीज, तुम रोज मुझे गाली देते हो, ठीक है, Twitter पे, मुझे दो रुपए का फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पता है मैं तुम्हें गाली नहीं दूंगा।
ओह।
तुम मुझे जितनी गाली दो, मैं तुम्हें गाली नहीं दूंगा।
हम्म।
खालिस्तानियों, मैं तुम्हें गाली नहीं दूंगा, मैं Khalistan को गाली बना के रख दूंगा, तुम देखना,
क्या बात है, ये सही है।
मैं Khalistan को गाली बना के रख दूंगा। जब लोग एक दूसरे को सारी गालियां दे चुके होंगे ना, तो लड़ाई पता है कब शुरू होगी?
हम्म।
जब एक बंदा दूसरे को बोलेगा ओए खालिस्तानी, तब वो बोलेगा गाली मत दे भाई, देख गाली मत दे, अभी तक तो ठीक था, तूने और जो कुछ बोला था, गाली मत दे, मैं उस लेवल की Khalistan को गाली बना दूंगा, समझ रहे हो?
हाँ, गाली मत होना भी चाहिए।
देखते रहना। अच्छा, जिस मोदी को तुम गालियां देते हो, गालियों से याद आया भाई, जिस मोदी को तुम गालियां देते हो उसके बारे में खबर सुन लो, तुम्हारा भी खून जलेगा।
हम्म।
और तुम्हारे आप पारा में आईएसआई का हेडक्वार्टर है ना आप पारा, जहां पे तुम्हारे बाप बैठे हैं नाजायज, उनको भी पता लगे।
आईएसआई वाले।
Modi tops list of most popular global leader with 76% rating. ये ग्लोबल रेटिंग है, ठीक है।
क्या बात
और ये जो रेटिंग है, ये कहते हैं कि he is the most loved and admired leader, global leader approval. ये ग्लोबल लीडर अप्रूवल आया मॉर्निंग कंसल्ट। मॉर्निंग कंसल्ट एक यूएस बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है जो हर समय ये रैंकिंग देती है, बड़ी क्रेडिबल है। ये वही यूएस की रेटिंग है खालिस्तानियों, जिसके लिए तुमने झूठे कागज बनवाए थे पैंतीस हजार वाले, ठीक है, पैंतीस हजार के कागज बनवाए थे ना कि मैं पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हूं, ये उसी यूएस की रेटिंग है, ठीक है बेटा।
पैंतीस
तो इसको भी झेलो जरा। जिस मोदी से तुम नफरत करते हो, 76% नंबर वन, 76% पूरी दुनिया में।
हाईएस्ट
Lopez Obrador 61%, Albanese 55, Meloni 49, Lula da Silva 49, Biden America, America का बाइडन 41%, ट्रूडू फ्रांस का 39%, सांचेज 38, शोल्ज 35, सुनाक यूके दा मुंडा सुनाक 34%, मैक्रॉन 22।
फोर्टी वन अब ओह
तो ये साहब ये मॉर्निंग कंसल्ट का है। खालिस्तानियों मजा आया तुम्हें? और तुम्हारे पाकिस्तानी जो बाप हैं उनको मजा आया?
स्वाद आया।
और दो गाली, 2024 में मोदी जीतेगा, फिर और देना गाली, फिर अपने बच्चों को भी यही बोलना, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता।
हाँ।
तुम अपनी जिंदगी बर्बाद कर लो, भारत वैसे ही तरक्की करता रहेगा और तुम जैसे गद्दारों को, ठीक है, you are not welcome in India. तुम वहीं पे जाके सड़ो और हमारे एम्बेसीज और हाई कमीशन के सामने ताली पीटो, ठीक है ना, तुम्हारी यही औकात है।
हाँ
आखिरी में फिर एक बात कहना चाहता हूं, जो हमारे हिंदू भाई बहन हैं, ये जो खालिस्तानी हैं, ये कीड़े मकोड़े जो खालिस्तानी हैं, ये हिंदुओं और सिखों में भेदभाव करते हैं, ठीक है, ये भड़का रहे हैं और ये जानबूझ के मंदिरों पर अटैक कर रहे हैं, क्यों?
सही बात है। हम्म,
इनकी औकात ही यही है, इनकी औकात ही यही है। इनका आपने नमूना देख लिया, अमृतपाल सिंह कुत्ते के जैसे दुम दबा के भाग रहा है, कभी यहां छुपता है कभी यहां छुपता है।
लड़वाना चाहते हाँ।
यह है खालिस्तानियों का नमूना कि जब बाहर हैं गोरों के देश में, जहां पे बिल्कुल ये प्रोटेक्टेड हैं, तब इनकी आवाजें देखो, तब इनके सुर देखो खालिस्तानियों के, ओहो मुर्दाबाद, ओहो हाय हाय, ओहो मोदी फलाना, आय हाय मोदी।
शेर बनते हैं।
और जैसे ही इंडिया में आए भीगी बिल्ली की तरह कभी इस बिल के अंदर छुप रहे हैं, कभी उस बिल के अंदर छुप रहे हैं। ये तुम्हारी औकात है। अमृतपाल सिंह बाप है तुम्हारा अमृतपाल सिंह, और तुम्हारा बाप ऐसा घूम रहा है जानवर घूमता है। I would like to apologise to the animal kingdom for this comment. हैं, मैंने गलत बोल दिया जानवर, तुम जानवर से ही बदतर हो तुम लोग, ठीक है जी।
सही बात।
ये मोदी साहब का जो मैं सुना है ना, उनको मतलब ये जो क्या बात है यार, कमाल है यार।
रेटिंग मिली है वर्ल्ड नंबर वन पे यार, सेवेंटी सिक्स परसेंट।
वर्ल्ड ग्लोबल लीडर भाईजान, बहुत सारे ममालिक पीछे रह गए हैं पहले
अमेरिका अमेरिका और कनाडा और बाकी
भाई हम
बात पे।
सारे।
पाकिस्तान से लेके, मैं अपने मुल्क से स्टार्ट करना चाहूँगा, मेरे मुल्क पाकिस्तान से लेके दुनिया में बहुत और कंट्री ऐसी हैं नादर भाई जो ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान का ये जो तरक्की है ना हो रही है और वो करते जा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं ब्रेक लग जाए, मोदी का कोई इमेज ऐसा वो ख़राब हो जाए, वो जितना पॉपुलर हो चुका है उसकी बदनामी हो इज्जत की बजाय। तो आज देख लो इतने मतलब कुछ रोकने के बावजूद अपनी उनकी कांग्रेस ही देख लो या ये Khalistan भी, वो भी एक किस्म का वो ही कह रहे हैं कि मोदी जो है वो खालिस्तानियों को हकूक़ नहीं दे रहा, उनको नुकसान पहुंचा रहा है।
हाँ बिल्कुल, कई ममालिक ऐसा चाहते हैं।
ये अल्लाह बेहतर जानता है या इंडिया वाले जानते हैं। अभी हकीकत क्या बात है, हकीकत हमें नहीं अंदर का पता भाई, हम तो वही बात करते हैं जो इस तरह मेजर जैसे बंदे जो हमारे सामने मेजर सर बैठे हैं, इन जैसे बंदे सिख भाई भी उनसे सुन लेते हैं, उनका बयान लाइव ही सुनते हैं और उनसे डायरेक्टली बात भी हो जाती है।
उनके इश्यूज क्या है हुकूमत के साथ।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। क्या बात है, आज तो मेजर साहब ने पाकिस्तान को भी लताड़ा है, खालिस्तानियों को भी बहुत ही ज़बरदस्त चमकाया है। और ये पाकिस्तानी तो खुद ने ही ट्रेड बंद किया था, जब वहाँ पे खाने के लाल है तो अलग अलग प्लेटफॉर्म से ट्रेड की बात करते हैं और शांति की बात करते हैं, लेकिन जब उनके पास पैसे थे तो इंडिया को बम से उड़ा दो, न्यूक्लियर फेंक दो, ऐसी बातें करते थे। लेकिन आज क्योंकि उनके पास डॉलर ही नहीं है ट्रेड करने के लिए, तो ऐसा सोच रहे हैं कि इंडिया से अगर ट्रेड हो जाए तो हमारे कुछ हालात ठीक हो जाएगी, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। और जहाँ तक खालिस्तानियों की बात है, जैसे मेजर साहब ने कहा उसकी जगह वहीं पे है और, और मैं कुछ बोलना नहीं चाहता, वैसी लैंग्वेज नहीं यूज़ करना चाहता, लेकिन उनकी कोई औकात ही नहीं है। और जो मोदी साहब दूसरी बार शायद पहले नंबर पर आए हैं जो बाइडन की, तो 41% ही अप्रूवल रेटिंग है। तो आपका क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।